हाय, Pair Trading के इस प्रैक्टिकल क्लास में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ अपने सिस्टम पे कि किस तरीके से पेयर आइडेंटिफाई करते हैं और किस तरीके से ट्रेड अलर्ट जनरेट करते हैं जिन पेयर्स को हमने आइडेंटिफाई किया है उन्हें ट्रेड करने के लिए। लेकिन उसके पहले एक बेसिक बात, Pair Trading क्या होती है? Pair Trading को स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज भी बोला जाता है या एक मार्केट न्यूट्रल Trading Strategy है जिसमें आपको मार्केट के गिरने का खतरा नहीं होता। मतलब मार्केट नीचे जाए या मार्केट ऊपर जाए, आप एक कंसिस्टेंट रिटर्न बना सकते हैं। सिर्फ मार्केट ही नहीं, अगर किसी स्पेसिफिक सेक्टर के बारे में भी आप चिंतित हैं कि कहीं ये सेक्टर गिर तो नहीं जाएगा या बहुत तेज़ी से ऊपर तो नहीं चला जाएगा, तो मैं किस तरीके से इसमें अपॉर्चुनिटी बनाऊं अपने लिए रेगुलर इनकम करने का, तो वो भी Pair Trading या स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज से पॉसिबल है। मीन रिवर्जन की जो टेक्निक्स हैं उनमें ये बहुत ही प्रमुख टेक्निक है। सारे हेज फंड यूज़ करते हैं, हर जगह दुनिया में सेम टेक्निक यूज़ होती है, बस अपने अपने मार्केट के कंडीशन से आपको अपनी थोड़ी थियोरी लगानी होती है। मगर इस वीडियो में मैं स्टेप वाइज प्रैक्टिकली वो चीज़ें करके दिखाऊंगा, बाकी चीज़ें हम बाद में सीखेंगे। तो पेयर आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, लेकिन उसके पहले मैं एक बात बताना चाहता हूँ। Pair Trading की शुरुआत की थी डी शॉ ने, जो मॉर्गन स्टैनली में काम करते थे। मैंने भी तीन साल मॉर्गन स्टैनली में काम किया है और जब मैं वहाँ जॉब करने गया था, इनफैक्ट मॉर्गन स्टैनली और डी शॉ दोनों से एक खास कनेक्शन इसलिए है क्योंकि ये दोनों कंपनीज मेरे कॉलेज बिट्स पिलानी में कैंपस सिलेक्शन करने आती थी और जब बड़ी कंपनीज आती हैं तो आप रिसर्च करते हो उनके बारे में। खैर, मॉर्गन स्टैनली ज्वाइन करना मेरे करियर का एक बहुत ही अहम पड़ाव था। और जब मैं वहाँ गया, ये अलग बात है कि उसके पहले डी शॉ के लिए मुझे एक बार ऑफ़र आया था हैदराबाद से, बट ये टेक्नोलॉजी टीम में थी और मॉर्गन स्टैनली में इंस्टीट्यूशनल इक्विटी डेस्क पे मैं उनकी एक टीम का हिस्सा था और तब मेरे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन, बहुत सारे लिटरेचर हुआ करते थे पढ़ने के लिए। तो खाली टाइम में ये पढ़ा था मैंने डी शॉ के बारे में, क्योंकि पहले से भी बहुत इंटरेस्टेड था मैं। तो डी शॉ ने इसे ढूंढा था नाइनटीन एटीज़ में और सिर्फ इस Trading Strategy के ऊपर एक बहुत बड़ा हेज फंड बनाया। मतलब ये हेज फंड सिर्फ और सिर्फ स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज करता था उन दिनों में। अभी भी डी शॉ को ढूंढ सकते हैं आप, उस इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में जान सकते हैं। तो क्या है वो फिलोसफीज, इंडिया में कैसे उसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं और Pair Trading कर सकते हैं, मैं आपको सीधे-सीधे टूल्स दे रहा हूँ कुछ ऐसे टूल्स जो दिखने में बड़े कॉम्प्लिकेटेड लगेंगे, बट एज ए टीचर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि इसको बिल्कुल सिंप्लीफाई कर दूं मैं आपके लिए, इसलिए सीधे-सीधे टूल्स बनाए हैं और वही डाल दिए हैं। तो इसे देखने के लिए मेरे स्क्रीन पे आते हैं। तो मेरे स्क्रीन पे अगर आप स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे जाने के लिए ऑब्वियसली अगर आप kundan kishore डॉट इन पे जाते हैं, कोर्सेज में जाते हैं, स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज पे क्लिक करते हैं तो अंदर कोर्स में आपको ये रिसोर्सेज मिलेगा। इनमें ये सात फाइल्स हैं। मैं बोलूँगा एक एक करके ये सारे सात फाइल्स आप डाउनलोड कर लें। इसके बाद आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं, अपना जीमेल खोलना है। जीमेल क्यों? क्योंकि गूगल एक बहुत ही पावरफुल कंपनी है, बहुत सारी चीज़ें, बहुत ब्यूटीफुल चीज़ें हमें ये फ्री में देता है। तो आपको यहाँ पे सर्च करना है गूगल कोलैब, इंटर मार देना है, क्लिक करें पहला ही लिंक गूगल कोलैब का। तो जैसे ही गूगल कोलैब आपका खुलेगा इस तरीके का एक स्क्रीन आएगा। आप न्यू नोटबुक भी कर सकते हैं या कैंसिल भी कर सकते हैं। मैंने तो कैंसिल कर दिया है। क्यों? क्योंकि जो फाइलें मैंने आपसे डाउनलोड करवाई हैं, मैं चाहता हूं कि आप इसे एज इट इज़ एक बार करें, सीख लें पहले, बाद में जब आप अच्छे हो जाएंगे तो खुद से भी इन फाइल्स में अल्टरेशन करके न्यू फाइल्स बना सकते हैं। तो ये सारे सात फाइल मैंने पहले ही डाउनलोड कर लिए हैं, आप इन्हें डाउनलोड करके देख लें कि अपने सिस्टम पे आप कहाँ डाल रहे हैं। तो सबसे पहले मैं कोलैब पे जाता हूँ, फाइल पे क्लिक करता हूँ, अपलोड नोटबुक करता हूँ, ब्राउज करता हूँ और फाइल नंबर वन ओपन करता हूँ फाइंड Correlation के नाम से। मतलब अगर हमें Pair Trading करनी है तो कैसे ट्रेड करेंगे? ऐसे ट्रेड करेंगे। इन्फोसिस खरीद लिया, टीसीएस बेच दिया। क्यों? क्योंकि दोनों कंपनी एक ही सेक्टर की हैं, इंडिया में ट्रेड करती हैं, मार्केट कैपिटलाइजेशन भी दोनों के बहुत बड़े हैं और दोनों लगभग लगभग एक जैसा ही परफॉर्म करते हैं, प्रॉफिट पोस्ट करते हैं। तो थोड़ी थियोरेटिकल एनालिसिस पहले से होनी चाहिए। वैसे ये जो निफ्टी फिफ्टी Stocks के अंदर विद इन सेक्टर्स में कौन-कौन सी कंपनी है वो पहले फाइल में मैंने आपको पहले ही दे दिया है। तो पेयर आपको इन्हीं सेक्टर्स के अंदर बनाने होंगे। तो पेयर बनाने के लिए पहले इन कंपनियों के बारे में आपको पता होना चाहिए, आप इस लिस्ट से उठा सकते हैं। मैंने इस एग्जाम्पल में दो कंपनी उठाई, एक इन्फोसिस और एक टीसीएस, जिसका एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा था। फिर से मैं दिखाता हूँ, फाइल में गया, अपलोड नोटबुक किया, मैंने ये फाइल सेव कर रखी थी, ओपन किया, यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, एक छोटा सा बटन बस दबाना है और आपको पता चल जाएगा कि क्या ये दोनों Stocks Pair trading के सिलेक्शन का पहला क्राइटेरिया तय करते हैं कि नहीं, तो इस पे आप क्लिक कर देंगे। थोड़ी देर तक ये गोल गोल घूमता रहेगा। मैं बहुत ही बेसिक लेवल पे इसको इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे लोग ऐसे बैकग्राउंड से आएंगे जिन्हें कोड्स का पता ना हो, सॉफ्टवेयर टूल्स का पता ना हो, तो वो थोड़ा घबरा जाते हैं। मैं जब लाइव क्लासेस में पढ़ाया था पहले तो मैंने देखा था, इसलिए थोड़ा सिंप्लीफाइड तरीके से धीरे-धीरे बता रहा हूँ। बोरिंग लग रहा हो स्पीड बढ़ा के आप देख सकते हैं। तो ये घूमना बंद हो गया, कोड चल चुका है, ये इसने एक रिजल्ट दिया। Complete correlation between Infosys and TCS over last six month is 0.91। मतलब इन्फोसिस और टीसीएस के क्लोजिंग प्राइस को अगर देखें तो इन दोनों का कोरिलेशन 91% के ऊपर है। तो पहला क्राइटेरिया यही होता है कि दोनों Stocks जो हम ट्रेड करने वाले हैं वो हाईली कोरिलेटेड हो। थियोरेटिकल क्लास में डिटेल में हम बात करेंगे इसके बारे में। तो हमें पहले चेक करना है 90% Correlation है कि नहीं। कोई भी दो Stocks आप चेक कर सकते हैं, कोई बड़ा काम नहीं है। आपको यहाँ पे सिर्फ नाम चेंज कर देना है उनके, और ये गूगल फाइनेंस से ये डेटा उठा रहा है, ठीक है। तो कोड लेवल पे जाके समझाने के बजाय मैं आपको सिर्फ लिंक दे दिया हूँ, डाउनलोड कीजिए, उठाइए, रन कीजिए। तो पहला टेस्ट ये पास हो गया। दूसरा टेस्ट भी करेंगे इसका, और इसके लिए हम ओपन नोटबुक करेंगे, दूसरी फाइल डालेंगे। इसे बोलते हैं को इंटीग्रेशन टेस्टिंग। तो दोनों सिर्फ कोरिलेटेड नहीं होने चाहिए, उन दोनों के बीच का को इंटीग्रेशन भी बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। मतलब दोनों साथ-साथ चलते हैं और ऐसा बहुत समय से देखा गया है। तो इसे भी करने का सिर्फ एक सिंपल सा फॉर्मूला है, आप यहाँ पे इसको चला दे, कोड में कोई चेंज ना करें, ठीक है। कोइंटीग्रेशन, तो कोइंटीग्रेशन यानी कि दोनों हाईली कोइंटीग्रेटेड हैं कि नहीं, इसके लिए हम नल हाइपोथेसिस का यूज करते हैं। पी स्टैट वैल्यू 0.05 अगर आता है तो 95% कॉन्फिडेंस के साथ इस नल हाइपोथेसिस को हम रिजेक्ट कर सकते हैं कि ये दोनों हाईली कोइंटीग्रेटेड नहीं है, इस फिलॉसफी को रिजेक्ट कर सकते हैं। तो अगर हमने इस बात को रिजेक्ट कर दिया कि ये दोनों कोइंटीग्रेटेड नहीं है, इसका मतलब वो कोइंटीग्रेटेड है। तो नल हाइपोथेसिस का सहारा लेते हैं, ना कि अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस का। दोनों के बीच का डिफरेंस अगर आपको कॉम्प्लिकेट कर रहा हो तो सिंपल भाषा में मैं समझाता हूँ। दो प्लस दो चार होता है, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस है ये स्टैटिस्टिक्स का। दो प्लस दो एक नहीं होता, दो नहीं होता, तीन नहीं होता, पांच नहीं होता, सात नहीं होता, दस नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। बहुत सारी चीजें निकाली, चार को छोड़ के हर चीज हमने बता दी कि ये नहीं होता, तो जो बच जाता है वो चार बचता है। ये नल हाइपोथेसिस है। मतलब यहाँ पे हम उस सत्यता को रिजेक्ट करते हैं, उस झूठ को रिजेक्ट करके सत्य की प्राप्ति करते हैं। ये नल हाइपोथेसिस है। बहुत ही इंटरेस्टिंग है नल हाइपोथेसिस और, अ, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस की फिलॉसफी। ये पढ़ाने में मुझे बहुत मज़ा आता है। इंडिया का लीगल सिस्टम इससे रिलेट करके मैं बता पाता हूँ लाइव क्लासेस में बहुत सारी चीज़ें। एनीवे आगे बढ़ते हैं। तो दोनों हाईली कोइंटीग्रेटेड है कि नहीं वो इस कोड में आपको दिखेगा। तो यहाँ पे इसने रिजल्ट में दे दिया the stocks Infy and TCS are not cointegrated. तो आज के डेट में जब मैं ये क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो छः महीने के डेटा पे हमें ये पता चल गया कि नहीं भाई, ये दोनों स्टॉक्स में Pair Trading नहीं की जा सकती as per the philosophy of pair trading, जो कि ग्लोबली एक्सेप्टेड है। तो अब आप बोलेंगे कि क्या मैं एक एक करके सारे चलाऊं? तो नहीं, मैंने आपका काम आसान किया है। तीसरा कोड मैं आपको बताता हूं। तो तीसरे कोड में अब आप क्या करेंगे, निफ्टी 50 के सारे स्टॉक्स को देखेंगे कि इनमें से कौन-कौन स्टॉक्स हैं जो पिछले छह महीना के डेटा पे हाईली कोरिलेटेड हैं, क्योंकि वो अगर मुझे मिल जाएगा तो मैं वो ट्रेड करके देख लूंगा कि क्या, तो मैं ये देख लूंगा कि क्या मुझे उसमें ट्रेड करना है कि नहीं। तो मैंने फिर से इस कोड को चला दिया। अब वो गोल समय का चक्कर घूम रहा है, वो ये कोड चल रहा है, नीचे connecting to Python 3 Google compute engine backend, ये सारी चीज़ें चल रही हैं। आपको इससे कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, बस जब ये बंद हो जाए तो नीचे आके आपको रिजल्ट देखना है। सिंपल है। ओके, तो ये अभी चल रहा है। बीच में चूंकि आप फ्री गूगल कोलैबोरेटरी का टूल यूज़ कर रहे होंगे तो दिक्कत भी आ सकती है, तो आपको एक सेशन किल करना होगा। हो सकता है वो अभी मेरे साथ भी हो और मैं आपको करके भी दिखा दूं। तो यहाँ पे आया, इसने सारे सेक्टर्स में ढूंढा, बोला नहीं, तुम्हारे बैंकिंग के सारे शेयर्स देख लिए, फाइनेंस देख लिए, आईटी देख लिए, एफएमसीजी देख लिए, फार्मास्यूटिकल, एनर्जी, मेटल, सारे सेक्टर्स के सारे स्टॉक्स निफ्टी 50 के एक बार चेक कर लिए। और क्या पता चला, ये पता चला कि no pairs found with 90% and more correlation right now at bank. आज जब मैं टेस्ट कर रहा हूँ नहीं है, एक महीने बाद हो सकता है हो। फाइनेंस सेक्टर में एच डी एफ सी लाइफ और एस बी आई लाइफ के बीच में 96% का Correlation मिला है। एस बी आई लाइफ और एच डी एफ सी में दोनों में 96.7, मतलब 96% Correlation है इन दोनों के बीच में। Correlation ब्रीफ में समझना चाहते हैं, देखिए स्टॉक ए 1% ऊपर गया, बी भी 1% ऊपर चला गया, फिर जब 1% ए गिरा, बी भी गिर गया, राइट। तो इसे हम बोलेंगे highly correlated. Correlation value minus one से वन के बीच में रेंज करता है। तो कोई दोनों स्टॉक अगर बिल्कुल साथ साथ जाएं, साथ साथ आए, तो उनका Correlation 1 होगा। कोई स्टॉक 1% ऊपर गया तो दूसरा वाला 1% नीचे आ गया, ये एक परसेंट ऊपर गया तो ये नीचे आ गया, तो ये निगेटिवली कोरिलेटेड है, हाईली निगेटिवली कोरिलेटेड, इसका वैल्यू माइनस वन होगा। तो हमें हाईली कोरिलेटेड ढूँढने हैं, तो 96 का वैल्यू अगर है तो हम बोल सकते हैं कि ये दोनों स्टॉक हाईली कोरिलेटेड है। तो इस तरीके से आपको सारे रिजल्ट मिल जाते हैं हर सेक्टर के। वेल, अब ये रिजल्ट मिल गए तो मुझे ढूंढना है कि क्या वो को इंटीग्रेटेड हैं कि नहीं। तो एक कोड जो चौथा वाला है वो मैंने सिर्फ आपको इसलिए दिया है ताकि आप ये पता कर सकें कि अब सारे निफ्टी 50 स्टॉक्स में हर सेक्टर के अंदर पिछले छह महीने में कौन-कौन से दो पेयर हैं जो हाईली को इंटीग्रेटेड भी हैं। तो कोरिलेशन का भी आप निकाल लेंगे, को इंटीग्रेशन का भी निकाल लेंगे। इस एरर की मैं बात कर रहा था, ये आ गया। मैनेज सेशन पे जाएं आप, सारे ये सेशन दिख जाएंगे, इन सबको किल करें। एक बार में गूगल कोलैब आपको फ्री में तीन ही सेशंस देता है, तो वो सेशंस चल रहे हैं। टर्मिनेट अदर सेशंस आप कर दें सारे, या एक एक करके कर दें तो भी चलेगा। ओके, अब यहाँ पे इसको चला दिया मैंने, तो ये मुझे रिजल्ट देगा कि कौन से वो स्टॉक्स हैं जो आज के डेट में पिछले छः महीने तक के डेटा के हिसाब से हाईली को इंटीग्रेटेड भी हैं। मगर आपको ये सिर्फ नहीं चाहिए, आपको ये चाहिए कि हर स्टॉक्स निफ्टी 50 के हर सेक्टर्स के जो हाईली कोरिलेटेड भी हों और को इंटीग्रेटेड भी हों ऑन that specific time, उसकी लिस्ट मिल जाए आपके पास। खैर ये रिजल्ट आ चुका है, तो को इंटीग्रेटेड पेयर्स की लिस्ट भी आपके पास आ चुकी है, जो मिला है बैंक में, जो मिला है ऑल्सो बस सिर्फ बैंक में आपको अभी मिला है, no co-integrated pair anywhere else but bank, I think IT में एक मिला है आपको, टीसीएस एचसीएल टेक में, तो आपको ये मिल गया। मगर अब मैं आपको फाइनल कोड दूंगा जो कि सीधा सीधा कोरिलेशन को इंटीग्रेशन दोनों टेस्ट कर लेगा निफ्टी 50 के हर सेक्टर के हर स्टॉक के ऊपर। तो हम उसे चलाएंगे और देखेंगे कि आज के डेट में इस मोमेंट पे एग्जैक्टली निफ्टी, तो Pair Trading में आपको बहुत सारे लोगों का मानना यह है कि बहुत ट्रेडिंग करने से बहुत रिटर्न बनता है। नहीं, बहुत ट्रेडिंग करने से बहुत ज़्यादा चार्जेस लगते हैं, ब्रोकरेज लगता है, साइकोलॉजी खराब होती है। ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढने का नाम है। अपॉर्चुनिटी हर मिनट हर सेकंड नहीं आती है। आपको साल में अगर पच्चीस पच्चीस पचास अपॉर्चुनिटी भी मिल जाए पूरे साल में और हर अपॉर्चुनिटी पे आप तीन चार परसेंट बना लें तो इसे ही ट्रेडिंग बोलते हैं, ठीक है। तो ये मैंने एक अपॉर्चुनिटी ढूंढने के लिए सिर्फ निफ्टी 50 के स्टॉक्स का सहारा लिया और देखा कि कौन से वो स्टॉक्स हैं इस पांचवें कोड की मदद से जो find correlated and co integrated pairs both result मेरे पास आ गया। अभी के डेट में इस पॉइंट पे सिर्फ दो कंपनीज मिली हैं, टेक महिंद्रा इन्फोसिस और टेक महिंद्रा एचसीएल टेक। आपने देखा बहुत सारे कोरिलेटेड थे, बहुत सारे को इंटीग्रेटेड भी थे, मगर दोनों का इंटरसेक्शन जब मैंने निकाला तो सिर्फ दो पेयर मुझे मिले और एक का Correlation मिला 96, दूसरे का 92, और जो इनकी वैल्यू मिली वो ये 0.03। 0.03 पी वैल्यू का मतलब ये है कि मैं 97% कॉन्फिडेंस से ये रिजेक्ट कर सकता हूं कि ये दोनों को इंटीग्रेटेड नहीं है। मतलब 97% मैं ये बोल रहा हूं कि ये को इंटीग्रेटेड है, बट मैंने नल हाइपोथेसिस ये रखा कि ये दोनों को इंटीग्रेटेड नहीं है और उसे रिजेक्ट किया है। ये है पी स्टैट वैल्यू का मतलब। अब पी वैल्यू दूसरे का 0.2 है, जहां पे हम बोल सकते हैं 98% कॉन्फिडेंस के साथ बोला जा सकता है कि ये दोनों हाईली को इंटीग्रेटेड हैं। तो ये पांच कोड से आपको इसी मोमेंट पे पता चल गया कि एलिजिबल पेयर्स तो ट्रेड करने के यही हैं। अब आखिरी के दो कोड मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको अलर्ट जनरेट करना है। तो अलर्ट जनरेट करने के लिए जी स्कोर का सहारा लेते हैं। थियोरेटिकल क्लास में इसको डिटेल में समझेंगे हम लोग कि जी स्कोर क्या होता है, बट समझिए कि एक तरीके का नॉर्मलाइजेशन है। मतलब जी स्कोर का एक वैल्यू है माइनस टू और टू के बीच में, जहां पे हम ट्रेड लेंगे। रेशियो निकालते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालते हैं और फाइनली जी स्कोर हमें मिलता है। मगर प्रैक्टिकल क्लास है, सीधे मैं आपको कोड दे करके बताऊंगा कि कैसे देखना है, ग्राफ भी जनरेट करके दिखाऊंगा कि कैसे देखना है कि क्या ये अभी इस मोमेंट पे ट्रेड लेने लायक है या नहीं है। तो उसके लिए सबसे पहले एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। तो मैं क्या करूंगा, सिक्स्थ कोड जो कि सिर्फ जी स्कोर के बेस्ड पे ट्रेड अलर्ट निकाल के दिखाएगा। तो ये रेडीमेड टूल सिर्फ इसलिए आपको दिया हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो और सीधे-सीधे जनरेट कर लें अलर्ट। बट बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम चीज़ों को बैकग्राउंड भी समझें, Correlation क्या है, को इंटीग्रेशन क्या है, जी स्कोर क्या है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व क्या है, पी स्टेट वैल्यू क्यों हम 0.05 लेते हैं, ये सारी चीज़ें। तो इसे अब चलाएंगे हम लोग और ये दो Stocks इसमें मैंने डाले हैं। दो Stocks मैंने वो डाले हैं जो हमें मिला था अभी कि ये दोनों हाईली कोरिलेटेड भी हैं, को इंटीग्रेटेड भी हैं। तो टेक महिंद्रा और इन्फोसिस जो मिला था वही डाल दिया मैंने। अब ये देखिए, ये आपको कुछ इस तरीके का सिक्स वाला रिजल्ट देगा। Current Z score between Tech Mahindra and Infosys is 0.6933, तो 0.6933 नहीं है।
अगर ये टू होता या माइनस टू होता तो ये ट्रेड जनरेट करके देता। तो दोनों के स्प्रेड का कुछ ऐसा चार्ट बन रहा है और उसका फर्दर नॉर्मलाइजेशन जो है वो जी स्कोर के फॉर्म पे ऐसा चार्ट बन रहा है। तो ये जो आप ऊपर वाले पॉइंट्स हैं या जो सबसे नीचे वाले पॉइंट्स हैं, ये वो पॉइंट्स हैं जहाँ पे ट्रेड बनते हैं और जहाँ पे ट्रेड अलर्ट मिलता है। तो अभी ये यहाँ चल रहा है तो आप बोल सकते हैं कि ठीक है अभी तो काफ़ी दूर है। इनफैक्ट जब वो टू की तरफ जाए और पॉइंट फाइव की तरफ आ जाए तो ट्रेड लिया हुआ क्लोज करना होता है, ठीक है, या माइनस टू की तरफ आए और माइनस जीरो पॉइंट फाइव की तरफ चला जाए तो ट्रेड क्लोज करना होता है। खैर आपको अलर्ट तो मिल गया है कि कोई ट्रेड अलर्ट अभी नहीं है। अगर होता तो वो साफ-साफ ये कोड लिख के देता, यहाँ पे इन दोनों में से एक बाई है दूसरा सेल है और ये पेयर आप ट्रेड करते। लेकिन फाइनल कोड इस वीडियो में जो मैं प्रैक्टिकल क्लास में आपको देने जा रहा हूं वो ये है कि सारे के सारे निफ्टी 50 के हर सेक्टर से Stocks उठाएं, कोरिलेशन को इंटीग्रेशन दोनों देखें, वो देखने के बाद दो जित जो भी मिलते हैं पेयर्स उन सबके जी स्कोर निकालें और देखें कि क्या किसी में भी कोई ट्रेड मिल रहा है क्या। तो ये वो आपका फाइनल ट्रेड है, फाइनल कोड है, बट फिर से हमारा तीन सेशन हो चुका है तो मुझे कुछ सेशन किल करने पड़ेंगे। शायद ये वीडियो रिकॉर्ड करने के पहले मुझे पेड प्रोडक्ट ले लेना चाहिए था, बट आप भी काम चला सकते हैं, मैं भी काम चला रहा हूँ, पेड लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। गूगल हमें दुनिया की बहुत सारी अच्छी चीज़ें फ्री ही मिलती हैं। तो एनीवे मैंने वो कर दिया और फिर से इसे चला दिया। ये क्या कर रहा है, सारे सेक्टर्स में ढूंढ रहा है कोरिलेशन, को इंटीग्रेशन, दोनों का इंटरसेक्शन। फिर ये देख रहा है कि दोनों का जी स्कोर कहाँ पे ट्रेड हो रहा है और एक अलर्ट दे रहा है। मतलब ये एक फाइनल कोड है जो अगर आप जब चाहें तो चला के देख सकते हैं और आपको एक अलर्ट मिल जाएगा कि क्या अभी कोई पेयर ट्रेड का अलर्ट मिलता है या नहीं मिलता है। वेल, ये कोड चल रहा है और बहुत टाइम नहीं ले रहा, 21 सेकेंड, 22 सेकेंड्स, 23 सेकेंड्स में कंप्लीट हो गए और हमें मिले हैं टोटल दो पेयर, टेक महिंद्रा इन्फोसिस और टेक महिंद्रा एचसीएल टेक, और दोनों में से नो ट्रेड अलर्ट हैं। एक का जी स्कोर 1.43, माइनस वन पॉइंट फोर थ्री है, तो आप देखें यहाँ पे कि नीचे की तरफ है। हो सकता है यहाँ पे थोड़ी देर में एक ट्रेड अलर्ट आ जाए टेक महिंद्रा और एच सी एल टेक की तरफ। पॉइंट टू तक नहीं भी तो point one nine minus point one nine पे भी आप ले सकते हैं। ये स्टैंडर्ड डेविएशन टू और माइनस टू इसलिए लिया जाता है कि ये जो टाइम सीरीज है 95% परसेंट of the time minus two और टू के बीच में रहेगा। तो सिर्फ पाँच परसेंट अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको, पाँच परसेंट ऐसे टाइम जब बिल्कुल दो हाईली कोरिलेटेड और को इंटीग्रेटेड पेयर अपने मीन से बहुत ऊपर जा चुके हैं और जहां पे मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है इसके मीन के तरफ कन्वर्ट होने की, और इसीलिए इसे मीन रिवर्सल Strategy की कैटेगरी में रखा जाता है। I hope एक कॉन्सेप्ट को मैंने सिंप्लीफाई किया है और आप इसे आसानी से कर पाएंगे और अपने लिए ट्रेड जनरेट कर पाएंगे, अलर्ट जनरेट कर पाएंगे। जबकि आपको अभी सीखना होगा इसमें कि इस अलर्ट को किस तरीके से ट्रेड में कन्वर्ट किया जाए, किस तरीके से पोजीशन साइजिंग की जाए और साथ ही साथ किस तरीके से इनका रिस्क मैनेज किया जाए। बिना रिस्क मैनेजमेंट के Trading करना बिल्कुल खतरनाक हो सकता है। तो इस नोट के साथ कि Trading और स्पेकुलेशन में अंतर तो है, Trading और गैम्बलिंग में भी अंतर है। जब आप इस तरीके से मैथ का यूज़ करते हैं, इस तरीके से पेशेंस रखते हैं और साइंटिफिक तरीके से अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं, तो फिर बड़े आराम से आप कह सकते हैं कि अगर सौ लोग Market में ट्रेड कर रहे हैं, 91 लॉस कर रहे हैं, तो मैं उस नौ परसेंट में से हूँ जो लॉस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं स्पेकुलेट गैम्बलिंग नहीं कर रहा, बट बहुत तरीके से ट्रेड ढूंढ रहा हूँ। अभी आपके सामने ट्रेड ढूंढने की कोशिश की मैंने एक ऐसे टूल के साथ जो ग्लोबली वाइडली एक्सेप्टेड है। आप आईआईटी जाएंगे, आईआईएम जाएंगे, फिर इन्वेस्टमेंट बैंक्स में जाएंगे और तब आप वहाँ पे बैठ के हो सकता है कि इस तरीके के ट्रेड अपने फर्म के कैपिटल पे करें, जो आप अपने अकाउंट में भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा। Thank you.